नमस्तार मैं काजल शर्मा आप देख रहे हैं पबाद न्यूज हम बात करें हर्याना के मशूर आशिक जिसने अपने तानाशाही रुखने को अपने किश्व में भी बतरार रिखा पांसो से ज्यारत एस होने के बावभू किसी भी तरा की कोई भी खोस्तानुदी कार रही नहीं है अचलिए हम दिखा गए आपको उस तानाशाही आशिक की पूरी कहान रजा तेरी उंगली पै किसे ओरने न जाये गोरे रंकी तुक करके मरोडना दिखाए रजा तेरी उंगली पै किसे ओरने न जाये गोरे रंकी तुक करके मरोडना दिखाए अर प्यार ते भी जादा गुसा बर्यागा तुमें अर दब दानी बाज सुन किसे चीले तै अर तेरी ये बेडा बजालरी थी बैलडी रजाली दक्के मार के नकादी दिलते रैत तेरी ये पैणा पैजाल रेती पैलडी रैसली तक्के मार कैन काटी दिलत अर फेग विगोन्यार आगने नेक विगोन्यार साची पूछ तो रैतान साही बंदेसा अर जितनी सुनी सतन मारे बारे मैं अर उस्त तक्काई गुणा जाता अगन्देसा अर फेग विगोन्यार आगने नेक विगोन्यार साची पूछ तो रैतान साही बंदेसा अर जितनी सुनी सतन मारे बारे मैं अर उस्त तक्काई गुणा जाता अगन्देसा अर गितने लडे सेंगे से छोरी छली आगे मखा जागन तु पूछिये मेरे वकीलते अर तेरी ये बैडां पैजालरी थी पैलडी रे साली तक्के मार कैन काटी दिलते अर तेरी ये बैडां पैजालरी थी पैलडी रे साली तक्के मार कैन काटी दिलते दिमाख को नलाया करदे रह डारलिंग दिल लाग्या करजनी वाण में जीन पावगी दो दिन मुस्किलते मार तेरिये पेडाप जालरी थी पेलडी रे सालितंगे मार के नेंकाठी दिलते रहे तेरी ये पैड़ा पैजालरी थी पैलडी रहे साली तक्के मारे कैदे काटी दिलते तो चलिये वक्ष हो चुका है एक छोटी से ब्रेक का और ब्रेक के उस पार्वन रोटेंगे एक ओम दिल्चस स्वान के जाए बने लिए बवार्ड नुस के जाए